हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel cricutube पे। Ipl की बात करें तो ये अनिश्चितताओं से भरा हुआ टूर्नामेंट है, जहां कभी-कभी कोई टीम 200 प्लस भी स्कोर कर लेती है और कभी वही टीम 100 के नीचे के स्कोर पर भी आउट हो जाती है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले ipl की सभी टीमों के Highest और Lowest Score ipl के इतिहास में कितने हैं उनके बारे में। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, अंत तक जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आता तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं पहले सीजन की चैंपियन राजस्थान रॉयल्स के साथ में। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो 2010 के सीजन में उन्होंने अपना Highest Score बनाया था जो कि 223 फॉर 5 विकेट बनाया था। नमन ओझा की बात करें तो इस मुकाबले में बढ़िया प्रदर्शन किया था। ये स्कोर की बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ आया था, जहां चेन्नई सुपर किंग्स ने 245 रन बनाए थे और इस टारगेट का पीछा करने उतरी राजस्थान रॉयल्स ने भी बढ़िया परफॉर्मेंस दी थी, हालांकि वो मुकाबला वो हार गए थे। तो बात करें राजस्थान रॉयल्स की तो 223 रन उनका Highest Score है जो कि 2010 के सीजन में आया था। वही बात करें Lowest Score की तो इन्होंने 58 रन का स्कोर करा था जो कि Rcb के खिलाफ है। इस मुकाबले की भी बात करें तो अनिल कुंबले ने 5 रन देकर के 5 विकेट की मैजिकल स्पेल डाली थी, जिसकी वजह से राजस्थान रॉयल्स सिर्फ 58 रन के स्कोर पर ही आउट हो गई थी। तो राजस्थान रॉयल्स का जो Highest Score है वो 223 रन है, वही Lowest Score की बात करें तो 58 रन है। दूसरे नंबर पर बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो इनका Highest Score 2011 के सीजन में आया जब वो दिल्ली डेयरडेविल्स नाम से खेल रहे थे। इस मुकाबले की बात करें तो वीरेंद्र सहवाग और उनके अलावा डेविड वार्नर, इन दोनों ने ही 77 रन की पारी खेली थी और इस मुकाबले में उन्होंने टोटल 231 रन का स्कोर करा था। ये मुकाबला किंग्स इलेवन पंजाब के सामने खेला गया था। तो उनका Highest Score 2011 के सीजन में आया जो कि 231 का था। वही Lowest Score की बात करें तो ये 66 रन के स्कोर पर आउट हो गई थी। इनकी बात करें तो ये मुंबई इंडियंस के खिलाफ 213 रन के बड़े स्कोर को सेज करने उतरी थी, तो ये 66 रन के स्कोर पर आउट हो गई थी। तो दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो इनका Highest Score 231 है, वही Lowest Score की बात करें तो 66 रन के स्कोर पर आउट हो गई थी। तीसरे नंबर पर बात करते हैं किंग्स इलेवन पंजाब की। जी हाँ दोस्तों, पंजाब की बात की तो इनका जो Highest Score है वो रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ आया जो कि 231 फॉर 4 विकेट बनाया था। इस मुकाबले की बात करें तो एडम गिलक्रिस्ट ने सेंचुरी बनाई थी, 106 रन बनाए थे। वही बात करें इनके Lowest Score की तो इनका जो Lowest Score आया वो आया राइजिंग पुणे सुपर जायंट के खिलाफ। जी दोस्तों, इनका जो Lowest Score है वो 73 रन पर ऑल आउट हो गई थी किंग्स इलेवन पंजाब, ये उनका Lowest Score है। वही Highest Score की बात करें तो Rcb के खिलाफ 231 रन बनाए हैं। चौथे नंबर पर बात करते हैं रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की। जी दोस्तों, Rcb की बात करें तो Highest और लोएस्ट दोनों रिकॉर्ड इन्हीं के नाम है। Highest Score भी ipl इतिहास का इन्होंने ही बनाया, वही बात करें Lowest Score की वो भी Rcb ने ही बनाया है। Highest Score की बात करें तो इन्होंने पुणे वॉरियर्स इंडिया के सामने बनाया था 263.5, जिसमें गेल ने 175 रन की पारी खेली थी। Ipl इतिहास का जो Highest Score है, वही बात करें टी ट्वेंटी का इंडिविजुअल स्कोर, वो भी क्रिस गेल का इसी मुकाबले में Highest इंडिविजुअल स्कोर भी आया था। वही Lowest Score की बात करें तो ये 49 रन पर ऑल आउट हो गए थे कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ। ये Ipl इतिहास का सबसे Lowest Score है। तो ipl इतिहास की बात करें तो Highest और लोएस्ट दोनों ही जो रिकॉर्ड है वो Rcb के नाम है। पांचवें नंबर पर बात करते हैं सनराइजर हैदराबाद की। जब दोस्तों सनराइजर हैदराबाद की बात करें तो इनका Highest Score 231 for 2 wicket है जो कि Rcb के खिलाफ 2019 के सीजन में आया था। वही Lowest Score की बात करें तो ये 96 के स्कोर पर आउट हो गए थे, 96 फॉर 10 विकेट, जिसमें बात करें अलजारी जोसेफ की तो उन्होंने छह विकेट निकाले थे और ipl के इतिहास का सबसे बेस्ट फिगर दिया था। जी हाँ दोस्तों, 12 रन देकर के छह विकेट निकाले थे अल्जारी जोसेफ ने और ये उनका डेब्यू गेम भी था और उसी गेम में इन्होंने छह विकेट निकाले थे। तो बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की तो हाईएस्ट स्कोर 231, वही Lowest Score की बात करें तो 96 रन के स्कोर पर ये ऑल आउट हो गए थे। छठे नंबर पर बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर की। जी हाँ दोस्तों, kkr की बात करें तो इनका जो हाईएस्ट स्कोर है वो 245 रन है, जो उन्होंने किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ बनाया था। वही Lowest Score की बात करें तो ये 67 रन के स्कोर पर आउट हो गई थी मुंबई इंडियंस के खिलाफ और मुंबई इंडियंस की बात करें तो ये स्कोर उन्होंने सिर्फ पावर प्ले में ही सेव कर दिया था। तो ये बात करें तो इनका हाईएस्ट स्कोर 245 है, वही बात करें Lowest Score की तो 67 रन के स्कोर पर आउट हो गए थे। सातवें नंबर पर बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की। या दोस्तों सीएसके की बात करें तो इन्होंने 246 रन का हाईएस्ट स्कोर बनाया, जो कि राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ ipl 2010 के सीजन में आया था। इन्होंने पहले बल्लेबाजी करते हुए 246 रन बनाए थे। जवाब में राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो उन्होंने भी 223 रन बनाए थे, वो राजस्थान रॉयल्स का भी हाईएस्ट स्कोर था। वही बात करें तो चेन्नई सुपर किंग्स का 246 हाईएस्ट स्कोर है, जिसमें मुरली विजय की बात करें तो उन्होंने 127 रन बनाए थे। तो बात करें सीएसके की तो हाईएस्ट स्कोर 246 है। वही बात करें इनके Lowest Score की तो 79 रन के स्कोर पर ये आउट हो गए थे मुंबई इंडियंस के खिलाफ। जी दोस्तों, 2013 के सीजन में मुंबई इंडियंस के खिलाफ ये 79 के स्कोर पर आउट हो गए थे और ये इनका Lowest Score था। इन्होंने 140 का टारगेट मिला था, जिसको सेज करते हुए 79 के रन, रन के स्कोर पर आउट हो गए थे। पहले नंबर पर बात करते हैं मुंबई इंडियंस की। जी दोस्तों, मुंबई इंडियंस की बात करें तो इन्होंने 223 रन बनाए थे, जो कि इनका हाईएस्ट स्कोर है। 2017 के सीजन में ये इन्होंने स्कोर बनाया था। किंग्स इलेवन पंजाब ने इनको 231 का टारगेट दिया था, जिसको सेज करने उतरी मुंबई इंडियंस की बात करें तो 223 का स्कोर पर आउट हो गई थी। तो मुंबई इंडियंस ये मुकाबला हार गई थी, लेकिन इसके बावजूद ये इनका हाईएस्ट स्कोर है। अब बात करते हैं इनके Lowest Score की तो 87 रन के स्कोर पर ये सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ आउट हो गए थे। 118 रन का टारगेट दिया था सनराइजर्स हैदराबाद ने, जिसको सेज करने उतरी मुंबई इंडियंस सिर्फ 87 रन के स्कोर पर आउट हो गई थी 2018 के सीजन में। तो ये मुंबई इंडियंस का Lowest Score है। तो एमआई की बात करें तो हाईएस्ट स्कोर 223 है, वही Lowest Score 87 है। तो ये है सभी टीमों के लोएस्ट और हाईएस्ट स्कोर। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।